हुआ है है वालिकम जोनाद वीडियो स्वागत है आपका एक वीडियो में और आप लोगे की डिमांद पर आगया है मेरे पास एक लेटेस लांच वावा ब्लुथू स्पीकर जो भी रिसेंटली बोट ले लांच किया है बोट स्टोन 800 तो आज की इस वीडियो में अंबॉक्स करने वाले हैं देखिंगे कैसे यह स्पीकर होने वाला है कितने का आपको मिल जाता है और क्या इस रेट में आपको यह लेना चाहिए यह नहीं सो गाइज यह रहा है बोक्स इस स्पीकर का और यहां पर जैसे की मेंचन है हिट दर स्ट्रीट तो देखते हैं क्या स्ट्रीट पर इतना ज्यादा लाओड रहता है यह स्पीकर यह नहीं तो यहां पर यह बोट स्टोन 800 उबर की तरफ आपको यहां पर ब्रैंडिंग देख जाती है और कुछ बेसिक से फीचर्स दीए गए हैं जो कि मैं आपको सब बताने वाला उसे वीडियो के अंदर तो बॉक्स को पढ़ने का कोई फायदा नहीं है पीछे की तरफ इनकी कंपनी की डिटेस दीए हैं जैसे कि और यहां पर जैसे कि हर तरया हर स्पीकर अपको मिलता है वनिया की वरान्टी वही आपको यहां पर मिल रही है और साथ ही साथ देखते है इस बार आपको जो寂दा और और ऑक्षय पर नहीं तो यहां पर हमारे पास है ऑक्स केबल यह आपको ठीक ठाक लेंद में मिल जाती है मैं बहुत ज़्यादा प्रेमियम नहीं के सकता नॉर्मल क्वालिटी एक केबल मिल रहे हैं बॉक्स की अपनी खुद की अच्छी केबल जाती है अगर आप अलग से परचेस करें तो आ आप चाहें तो चेक कर सकते हैं और साथ ही साथ यहां पर एक यूजर मैनुवल मिल जाएगी तो कुछ इस तरह की कलर फूर यूजर मैनुवल आपको देखने को बिल जाते हैं यहां पर और साथ ही साथ एक चीज में आपको दिखाना बूल गया यहां पर आपको यह अराम स लगाने के लिए एक लोग भी मिल जाता है इसको भी साईट में रखते हैं यह इस बार X4 में आपको फिकर के अंदर और आते हैं अपने सपीकर की तरफ कुछ इस तरह के लुक में जो है आपको यहाँ पर स्पीकर देखने को मिल जाता है गोल से डिजाइन है सिलेंडर जैसा डिजाइन है नाम ही लिखा वाई सिलेंडरिक डिजाइन आपको मिल जाता है अगर मैं यहाँ पर देखू न शायद आपको camera में ना दिख रहा हो clearly मुझे दिख रहा है कि यहाँ पर दो units लगे हुए हैं दो drivers दिख रहे हैं ऐसा मुझे लग रहा है यहाँ पर और उपर की तरफ जो हैं सारे controls दिए गए हैं और यहाँ पर जैसे मैं आपको बतना दो units मुझे दिख रहे हैं तो दीचे mention है कि आपको 55 watt के दो units मिल जाते हैं यानि आपको टोटल जो 10 watt की यहाँ पर output मिल रही है और controls की तरफ हम आएंगे बाद में बीच में आपको यहाँ पर एक logo सब्सक्राइबल लगा सकते हैं और यह चार्जिंग पूर्ट है माइक्रो यह पोर्ट चार्ज करने के लिए तो चलिए इसको आउन कर लेते हैं और देखते हैं क्या पूरा प्रोसीजर है इसका यह रहा है एक चीज यहाँ पर जो इस रेड़ी टिए गए है इसके अदर आपको अलकिसी जो यह लाइट है वो दिख जाती है जो की काफी अच्छी चीज है और साथ ही साथ में चंट्रोल्स आपको बता देता हूं यह तो पावर ऑन-off का बटन हो गय के साथ साथes डॆ की साथा साथ चेंज करने के लिए भी कामाएं गे प्लेखण का बटन है और यह जो ऑटन यह कि ना यह सपरद करता है अगर आपके पास ऐसे दो सपीकर हैं तो आप साथ में प्लेवय कर सकते हैं और जादा ज King का मज़ा आप उठा सकते है तो बाकिए ज . maximum volume . . कर दो कर दो कर दो जैसे कि आप इसका साउंट टैस सुन लिया है और बात आती है क्या यह स्पीकर आपको लेना चाहिए क्या आपको इसके अंदर खास फीचर्स मेल जाते हैं तो पहले मैं आपको जिसकी बेसिक फीचर्स हैं वो बता देता हूं यहां पर जैसे जैसे कि 10 वाट का स्पीकर हैं 55 वाट के आपको दो यूनिट यहां पर देखने को मिल रहे हैं स्पीकर के अंदर आईपी 65 रेटिंग से साथ आता है जिसका मतलब यह है कि यह वाटर और डस रेजिस्टेंट है प्रूप नहीं है अब हलका फुलका पानी गिर जाएगा तो सब्सक्राइब हो जाएगा हलका फूलका स्प्लैशेज बगार थोड़ा सा पानी गिर गया है तो वह चीज़ को समाल सकता है और मैं और बात करो तो यहां पर जो आपको प्लेबेक टाइम मिलने वाला है 9 गंटे का प्लेबेक टाइम क्योंकि इसके अंदर को बैटरी मिल ज सकते हैं आपकी ऑक्स केबल लगा सकते हैं बाकी यूएसबी बगारा को आपको यहां पर नहीं मिलता या FM मोड को आपको देखने को नहीं मिलता ब्लूटूथ की अगर वजन की बात करें तो ब्लूटूथ 4.2 आपको मिलता है जब तक मुझे जो लगता था कि इस स्पीकर क अंदर जो लेटेस स्पीकर है ब्लूटूथ 5 आपको मिलना चाहिए था और अब बात आती है जो आपको यहां पर मैंने साउंड टेस्स सुनाया है कैसी कॉलिटी कैसी क्लारिटी निकल कर आई है तो सबसे पहरी चीज जैसे कि बॉक्स पर मेंशन है HD साउंड आपको मिलने है HD कॉलिटी मैं कहूंगा मैंने 3-4 सॉंग्स प्ले किये हैं आपकी हर बार जो है वो डिमांड आती है कि जो सॉंग्स आप लेकर देर के लिए वीडियो काफी लंबी हो जाती है तो अब मैं इसमें क्या करने वाला हूं एक अलग से जो साउंड टेस्स की वीडियो है वो ड सब्सक्राइब करेंगे और दूसरी चीज जहां पर जो मुझे कमी लेगी स्पीकर के अंदर वो है लाउडनेस जो इसकी लाउडनेस है दस वाट के साबसे मतलब इतनी ज्यादा लाउडनेस नहीं है मुझे लगता था कि यह स्पीकर हिला देगा पुरा रूम को वैसा नही लेकिन आपको बैस में बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा है स्पीकर के अंतर मुझे इतना सा भी मज़ा नहीं आया हूं मतलब और स्पीकर मैंने प्ले किये हैं उसकी बेस ऐसी होती कि स्पीकर हिलनें लगता है 10 जॉट के अंतर आप 10 वोट के नदर बैस बिल्कुल पसंद का मुझे मिली ही नहीं सिर्फ जो अच्छा लगा वो लगा यहां पर क्लारटी और चीज़ जो मुझे इसके अंदर अच्छी लगी इस फिकर के अंदर वो है इसका डिजाइन काफी अच्छा लग रहा है स्लीक सा लुक है और बहुत जादा लाइट वीट है हेवी नहीं है काफ सीजल् rings operation बाइब को एक Orthodox को युझ सेब खरें साथ साथ यहां पर आपको LED लाइक जो है वो ब्लिंक होती लुँग दीग जाती है चुट कर जिका नतर जो कि काफी आचर लोग दे रही है अब बात आती है इस से कर कि प्राइस की तो यह जो सि हमीिल है यह एविलेबल है फ्लिपकार्ट पर 2400 रुपीज में चौबीस रूपए में यह एविलेबल है तो पहले तो आप सोचिए क्या 2400 रुपए में यह स्पीकर जिस्टिफाइक करता इस प्राइस को आपको लेना चाहिए यह नहीं लेना चाहिए तो मेरे दोस्तों 2400 की output दे देते हैं और इससे ज़दे आपको बढ़िया quality clarity मिल जाएगी हाँ अगर इस speaker के price थोड़े से कम हो जाते हैं यह आपको speaker मिल जाता है around 17-1800 रुपीज में तो काफी सही है डील्स वगरा में शायद भी नया launch हुआ इसलिए महंगा है और आने वाले टाइम में इस पर प्राइशिंग गिर जाए तो आप ज़रूर इस speaker को खरी सकते हैं लेकिन आप फिर भी अभी भी खरीदना चाहते हैं तो जो लिंक है वो आपर कमी लगी जैसे मैं आपको बताया है बेस की मुझे काफी जादा आपर कमी लगी speaker के अंदर और आगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक का बटन जो है वो जोर से दबा दीजिए और अगर आप नए है चैनल को सब्स्क्राइब नहीं कर रहा है तो वो भी करते हैं क्योंकि मैं आपके लिए क्या तो रोज ऐसी वीडियो ऐसी चीजें ऐसे speakers आपको पसंद आए आपके काम भी आएं दोस्तों मैं हूँ फाहीं खुदा हाफिज बाबाए